आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। पहले एक अपील, भारत ने कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत 100 करोड़ टीके लगाने का लक्ष्य हासिल कर लिया है। इस महत्वपूर्ण कार्य में योगदान करने वाले चिकित्सकों, नर्सों और अन्य स्वास्थ्य कर्मियों का आकाशवाणी अभिनंदन करता है। इसके साथ ही हम आपको सतर्क भी करना चाहते हैं कि कोविड अभी समाप्त नहीं हुआ है। आप सभी से हमारी अपील है कि यथाशीघ्र दोनों टीके लगवाएँ और अन्य लोगों को भी टीके लगवाने के लिए प्रेरित करें। त्योहारों के समय कृपया इन तीन आसान उपायों का पालन अवश्य करें। मास्क पहनें, दो गज की दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड से संबंधित कोई भी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। अब इस बुलेटिन के समाचार, सबसे पहले मुख्य समाचार। जलवायु परिवर्तन और अन्य वैश्विक मुद्दों पर विमर्श के लिए कल जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे प्रधानमंत्री NARENDRAMODI. National green tribunal ने दी पटाखे चलाने की सशर्त अनुमति। नीट स्नातक परीक्षा वर्ष 2021 के परिणाम घोषित करने का रास्ता साफ, न्यायालय ने दी उम्मीदवारों के लिए फिर से परीक्षा कराने के फैसले पर रोक लगाई। और इंदौर को देश के शीर्ष वायु गुणवत्ता वाले शहरों में शामिल करने के लिए विशेष अभियान शुरू होगा। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI सोलहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए इटली की राजधानी रोम पहुँच गए हैं। इटली सरकार के वरिष्ठ अधिकारियों और इटली में भारत के राजदूत ने श्री मोदी का स्वागत किया। इटली के प्रधानमंत्री मारियो द्राघी ने श्री मोदी को कल से शुरू हो रहे दो दिन के शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया है। शिखर सम्मेलन में जी ट्वेंटी सदस्य देशों, यूरोपीय संघ और अन्य आमंत्रित देशों तथा अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के राष्ट्राध्यक्ष भाग लेंगे। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन लोग, ग्रह और समृद्धि विषय पर केंद्रित होगा। शिखर सम्मेलन में वैश्विक अर्थव्यवस्था, कोविड महामारी से निपटने में स्वास्थ्य सुविधाओं के बुनियादी ढांचे को मजबूत करना, ऊर्जा, सतत विकास, खाद्य सुरक्षा और जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों से निपटने जैसे मुद्दों पर प्रमुख रूप से चर्चा होगी। मध्य प्रदेश में खंडवा लोकसभा और रैगांव, पृथ्वीपुर एवं जोबट विधानसभा निर्वाचन के लिए कल वोट डाले जाएँगे। इन क्षेत्रों में होने वाले मतदान की तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। मतदान कल सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक होगा। आज इन सभी क्षेत्रों में मतदान दलों को चुनाव सामग्री का वितरण किया गया। मतदान दलों को कोरोना से बचाव की सामग्री भी उपलब्ध कराई जा रही है। इस चुनाव में कुल छब्बीस लाख पचास हजार से ज्यादा मतदाता अड़तालीस उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला करेंगे। मतदाताओं की सुविधा के लिए तीन हजार नौ सौ चौवालीस मतदान केंद्र बनाए गए हैं।
दिवाली पर मध्य प्रदेश के लोग पटाखे चला सकेंगे। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने इस संबंध में सशर्त आदेश जारी किया है। इसमें कहा गया है कि जिस शहर की वायु गुणवत्ता एयर इंडेक्स क्वालिटी 101 से 200 के नीचे है, वहाँ दिवाली पर दो घंटे ग्रीन पटाखे फोड़े जा सकेंगे। अच्छी बात यह है कि 28 अक्टूबर तक प्रदेश में कहीं भी 200 से ज़्यादा एक्यूआई नहीं है। यहाँ तक कि इंडस्ट्रियल एरिया में भी यह 150 के आसपास ही है। एनजीटी ने शहरों की वायु गुणवत्ता के आधार पर पटाखे फोड़ने या रोक लगाने के निर्देश संबंधी शहर के कलेक्टर, राज्य सरकार और प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड की जवाबदेही तय की है। कोविड के चलते इस बार भी दिवाली और अन्य त्योहारों पर पटाखों पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने की मांग की गई थी। इस संबंध में दायर याचिका पर एनजीटी ने यह आदेश जारी किया है। वहीं क्रिसमस और न्यू ईयर के दौरान रात ग्यारह पचपन से साढ़े बारह बजे तक ग्रीन पटाखे चलाने की अनुमति रहेगी। ट्रिब्यूनल के आदेशों का उल्लंघन करने वालों पर जुर्माना लगाया जाएगा। लोकल फॉर वोकल को बढ़ावा देने के उद्देश्य से प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज छतरपुर पहुँचे। उन्होंने राजनगर विकास खंड के ग्राम धमना में टेराकोटा सहित मिट्टी के दिए, मिट्टी के बर्तन बनाने वाले परिवार के घर पहुंचकर उनकी कारीगरी और काम देखा। इस दौरान मुख्यमंत्री ने पत्रकारों को बताया कि राज्य सरकार स्व सहायता समूह की महिलाओं और गरीब परिवारों को अधिक से अधिक रोज़गार के अवसर प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध है। उन्होंने कहा कि स्व सहायता समूहों को सशक्त बनाने के लिए स्थानीय स्तर पर बने उत्पादों को खरीदा जाना चाहिए। इसके लिए उन्होंने दीपावली पर्व पर स्थानीय स्तर पर बने मिट्टी के दियों का उपयोग किए जाने पर बल दिया। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। उच्चतम न्यायालय ने नीट स्नातक परीक्षा 2021 के परिणाम घोषित करने का रास्ता साफ़ कर दिया है। न्यायालय ने दो उम्मीदवारों के लिए फिर से परीक्षा कराने के बंबई उच्च न्यायालय के फैसले पर रोक लगा दी है। इन उम्मीदवारों ने उच्च न्यायालय में परीक्षा में प्रदान किए गए प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिका की क्रम संख्या अलग अलग होने की शिकायत की थी। न्यायमूर्ति एल नागेश्वर राव की अध्यक्षता वाली पीठ ने कहा कि इन दो उम्मीदवारों के बारे में बाद में विचार किया जाएगा। इंदौर को देश के शीर्ष 10 वायु गुणवत्ता वाले शहरों में शामिल करने के लिए विशेष अभियान शुरू किया जाएगा। वर्तमान में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की बेहतर आबो हवा वाले देश के तिरतालीस शहरों की सूची में इंदौर तेरहवें स्थान पर है। संभाग आयुक्त डॉक्टर पवन कुमार शर्मा ने बताया कि इसके लिए प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, नगर निगम, परिवहन, खाद्य, स्वास्थ्य, कृषि और पुलिस विभाग समन्वित प्रयास करेंगे। शहर में वायु गुणवत्ता सुधारने के लिए पराली और सार्वजनिक स्थानों पर कचरा जलाने पर वैधानिक कार्रवाई, पंद्रह वर्ष से अधिक पुराने डीजल चलित व्यावसायिक वाहनों पर रोक, वाहनों में प्रदूषण की निरंतर जाँच, लोक परिवहन के लिए सीएनजी और ई बसों का संचालन जैसे कदम उठाए जाएँगे।
आगरमालवा के शासकीय नेहरू स्नातकोत्तर महाविद्यालय परिसर में अध्ययन अध्यापन की गतिविधियों को एक नई संकल्पना के साथ शुरू करने हेतु प्रदर्शनी लगाई गई। महाविद्यालय के विद्यार्थियों के लिए कोविड 19 के कठिन दौर से निकलने के बाद शैक्षणिक वातावरण को नया रूप देने और पिछले दो वर्षों से व्यवहारिक रूप से रुकी पड़ी अध्ययन अध्यापन की गतिविधियों को एक नई संकल्पना के साथ शुरू करने के उद्देश्य से विद्यार्थियों ने तिरतालीस मॉडल का प्रदर्शन किया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज इटली के रोम में यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष चार्ल्स मिशेल और यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष उर्सुला वान डेर लेने के साथ बैठक की। उन्होंने बेहतर विश्व के लिए आर्थिक संबंध और लोगों के बीच संपर्क बढ़ाने के उपायों पर चर्चा की। मध्य प्रदेश स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में 31 अक्टूबर को गुना के संजय स्टेडियम में मैराथन दौड़ का आयोजन किया जा रहा है। झांसी में चल रही ग्यारहवीं राष्ट्रीय सीनियर महिला हॉकी प्रतियोगिता में शुक्रवार को खेले गए सेमीफाइनल मुकाबले में मध्य प्रदेश ने महाराष्ट्र को दो एक गोल से हराकर फाइनल में प्रवेश कर लिया। जबलपुर भोपाल फोरलेन पर बेलखेड़ा के पास तेज रफ्तार कार ने बाइक को टक्कर मार दी। हादसे में बाइक चला रहे 19 वर्षीय युवक की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। सीहोर ज़िले के जिला पंजीयक ने जानकारी देते हुए बताया कि सीहोर ज़िले के सभी उप पंजीयक कार्यालय कल शनिवार 30 अक्टूबर को खुले रहेंगे। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।